जा सके हम आपको अंधर लेके चलू कि अब कराइब सीन जहां पर पोलिस ने आके अभी चाहर नहीं करी हैं। यहां से तीनों लोक आते हैं। और उसके बाद जो दो लोक हैं तो डॉक्टर हैं। उनके स्टीट्मेंट्स के अनुसार वो तीनों यहां पर आते हैं। इस जगा पर आके बैठ जाती है और अचानक से इस दिवार अगर आप देख रहे हैं यह गिर जाती है तो दीख्षा सीध है नीचे स्ट्रॉफिट चरी जाती है आरोप लगाया है कि वह जो निशान आप देख रहे हैं यह संभुता का सीटे जाने के निशान यह क्राइम सीन जो आप देख रहे हैं यह MBBS डॉक्टर दीख्षा तिवारी की वही आखरी लोकेशन है जिस पर सवाल खड़े हो रहे हैं कानपुर में MBBS डॉक्टर दीख्षा तिवारी की छटी मंजल से गिर कर संदिक्द हालत में मौत हो गए घटना की सूचना मिलते ही पहले ही उसने दो दोस्तों के साथ पार्टी की थी बहराल यूपी तक की टीम उसी क्राइम सीन पर पहुंची जहां यह हादसा हुआ पार्टी करी और उसके बाद आधी रात को यहां पर छट पे कुछ देर समय बिताने के लिए तीनों डॉक्टर आये सबसे बहले मैं दिखाना चाहूंगा कि यहां की उचाई कम से कम नीचे जो है अगर आप देखेंगे सौ फूट का यह फासला है साथ फ्लोर उपर यह च् उनके स््टीट्मिंट्स के अनुसार वो तीनों यहां पर आते हैं और उसमें से दीक्षा जो है वो इस जगा पर आके बैट जाती है वहीं दोनों ख़ड़े हो गया बादे कर रहे होते है दीक्षा यहां बैटी होती है और अचानक से यह यह जो दिवार अगर आप देख यह गिर जाती है और दीक्षा सीधे नीचे 100 फिट चली जाती है जहां से उसकी लाश को रिकवर किया गया मैं अपने कैमरा पसे दिखाऊंगा रिक्वेस्ट करूँगा कि आपको दिखाएं कि कितनी यहां से हाइट है नीचे तक की दोनों डॉक्टर का कहना है क्योंकि यह द कर आए और निशान दही पर कुछ जो निशान है आप देखेंगे उसको यहां पर चिन्नित किया गया है सरकल बनाया गया है यह आरोप लगाया गया है कि यह जो निशान आप देख रहे हैं यह संभवता घसीते जाने की निशान है जिसके बाद फॉरेंसिक टीम ने इस पूरी तरीके से एक हाथसा था इसमें कोई साजिश नहीं है वही दूसरी तरफ जो परिवार है वह आरोप लगा रहा है कि उनकी बेटी है वह किसी असाधारन हाथसे में नहीं मरी है बलकी इसके बीचे को साजिश है पुलिस का कहना है कि वह इस पूरे मामले को इस वक में मौझूद हूँ उसी घटना स्तल पर जहां पर पुलिस ने उस महिला डॉक्टर की बॉडी को निकाला मैं आपको बता दूँ कि ऊपर से इस डक्ट में महिला डॉक्टर गिरी और इस छोटी सी जगा में उसकी बॉडी जो है यहां पर आप देखेंगे यहां पर उ महिला डॉक्टर का वो जो दोस्त जो उनके साथ था छे फ्लोर से नीचे आया उसने इंतजार नहीं किया बाहर से आने का और जानकारी की मुताविक इसी पाइप से अंधर ही अंदर लटक के वो शक्स यहां पर आता है आपको दिखा दें वो जो गेट पड़ा हुआ है इस स्थान पर इस गेट को यहां पर तोड़ा गया और उसके बाद इसी गेट को तोड़ कर मौके से महिला की जो लाश है वो निकाली गई और उसको पोस्टम के लिए भेज दिया गया फिलहाल अपने आप में एक अनोखा मामला लग रहा है फिलहाल पुलिस कुछ भी कहने से इंतजार कर रही है कि परीजन किस तरीके की तहरीर देंगे अब देखना यह है कि यह एक हाथसा है या फिर एक वेल प्लाइट मिस्ट्री बहराल फॉरेंसिक टीम ने भी छटकी जाच की, जाच के दौरान फौरेंसिक टीम को छटकी कुछ हिस्से में घसीटे जाने के निशान मिले हैं अभी ये नहीं कहा जा सकता कि ये निशान शब को घसीटे जाने के हैं या नहीं फिलहाल पोस्ट मौचम रिपोर्ट पर भी पुलिस की नजर है पुलिस हरांगल से मामले की जाच कर रही है कल रात्री में थाना सुरूपनगर के ये मेडिकल कॉलिज का परिक्षा भवन है यहां पे जो है वो तीन कुलीक थे जो फाइनल यर के स्टुडेंट थे इसमें एक लड़की और दो लड़के थे उनके द्वारा जो है वो जैसा बताया गया कि एक पाटी की गई और पाटी कर गया है दोनों जो मित्र थे उनसे पुलिस पूस्ताच कर रही है उनके द्वारा जो बताया गया है उसको वरिफाई कर रही है और बाडी को पोस्ट मॉटम के लिए भेजा गया है चोटों को और बाकी चीजों को जो है फॉरंसिक की टीम ने डिटेल्ड में डीपली जो प्रारंभी पूस्ताच में जानकारी हुई है कि तीन मित्र है परिजन भी इसको एकसेप्ट कर रहे हैं कि जो तीनों है ये अच्छे फ्रेंड थे घर भी आना जाना था और उसके बाद जो है ये चुकी इनका परिक्षा समाप्त हो गया था वे इंटरंसिप होनी थी उ और उसके बाद जो है कल रातरी में ये घटना करम हुआ है पूरे घटना करम की जो है डेटेल में जाच की जा रही है और पोस्ट मॉटम रिपोर्ट आने के बाद इसमें अग्रिम विधिकारवे की जाएगी कानपुर से सिमर्चावला की रिपोर्ट यूपी तक